नमस्ते, Overview में आपका स्वागत है। तीन विषय। पहला, क्या राज्य चुनावों में तेलंगाना में सबसे बड़ा उलटफेर? दूसरा, विपक्ष मुक्त भारत का सपना। और तीसरा, डर गए या डराने की मंशा। इन तीनों विषयों पर आगे बढ़ने से पहले आपसे आग्रह, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर हो सके तो चैनल की मेंबरशिप भी ले लें। मेंबरशिप का मतलब कि हर महीने आपको एक छोटी रकम हमें मेंबरशिप के रूप में, आर्थिक सहयोग के रूप में देनी होती है। और अगर आप हर महीने का फिनेंशियल कमिटमेंट नहीं करना चाहते हैं तो एक बार एक मुश्त वन टाइम भी आप हमारी आर्थिक सहयोग कर सकते हैं। आपके इस आर्थिक सहयोग से हमें चैनल चलाने में आसानी रहती है। आ, मैं एक आग्रह और कर रहा हूं कि थोड़ा कम से कम सब्सक्राइब करने के लिए दोस्त मित्रों से, घर में और परिवार के सदस्यों से और कुछ ऐसे लोग जिनको इस तरह के चर्चाओं में इंटरेस्ट होता है उनसे अपनी तरफ से थोड़ा एफर्ट कर दीजिएगा तो मेरा मुझे और सब्सक्राइबर मिल जाएंगे। तो सबसे पहली बात, क्या राज्य चुनाव में तेलंगाना में सबसे बड़ा उलटफेर? ये बात इसलिए कह रहे हैं कि राहुल गांधी जी का जो अभी कल परसों जो जिस तरह से तेलंगाना में जो शो चल रहा है वो शायद कांग्रेस को, इंडिया गठबंधन को बहुत सी नई संभावनाएं दिखाई दे रही हैं। थोड़ा इसका बैकग्राउंड भी समझ लें। 2018 के इलेक्शन में कुल 119 सीटें, टीआरएस उस समय था, अब बीआरएस हो गया है, उसको 88 सीटें मिली थी 47% वोट के साथ। कांग्रेस को 19 सीटें मिली थी 28% वोट के साथ, करीब करीब 20% कम वोट थे, और बीजेपी को एक सीट मिली थी 7% वोट के साथ। उससे पहले 2014 के इलेक्शन की बात कर लें, तब टीआरएस को तिरसठ सीट मिली थी जो बढ़ के 88 हो गई थी 2018 में। कांग्रेस को 21 सीट मिली थी 2014 में जो घट के 19 रह गई थी, और बीजेपी को 5 सीटें मिली थी जो घट के एक रह गई थी। ये मैं इसलिए दे रहा हूं कि आपको थोड़ा एक कॉम्पिटिटिव वो हो जाए। हमारे देश का जो सबसे यंग स्टेट है वो तेलंगाना है। तेलंगाना को कांग्रेस सरकार जब 2014 में अंतिम समय में, बिल्कुल फरवरी 2014 में संसद ने तेलंगाना और आंध्र प्रदेश दो अलग अलग स्टेट बनाने का बिल पास किया। 1 मार्च 2014 को राष्ट्रपति महोदय ने अपनी मंजूरी दी और ऑफिशियली 2 जून को ये स्टेट बन गई। तेलंगाना बनाने का सारा श्रेय उस समय मतलब चंद्रशेखर राव साहब ने भी और सबको पता था, सोनिया गांधी को जाता है। यूपीए की चेयरपर्सन के तौर पे उन्होंने एक बोल्ड कदम लिया था और इलेक्शन राउंड the corner थे, 2 महीने बाद इलेक्शन थे, लेकिन उन्होंने ये कमिटमेंट किया हुआ था, तो उस कमिटमेंट, उस वादे को पूरा करने की दृष्टि से ये निर्णय लिया गया। अब उसका एक फर्क और पड़ा।
आंध्र प्रदेश जो संयुक्त आंध्र प्रदेश था, उसको अब उसको कोई कहता है बांटने का, कोई कहता है उसको डिवाइड करने का, जो भी है करने का, और हैदराबाद को चूंकि वो तेलंगाना ही का पार्ट था, उसको तेलंगाना की स्टेट कैपिटल बनाना। और ये भी एक कारण था कि 2019 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को जीरो सीट मिली थी आंध्र प्रदेश में और उसका वोट प्रतिशत था 1.17 परसेंट। बीजेपी का पॉइंट में था, उसका एक परसेंट से और कम था, लेकिन मैं कांग्रेस की बात कर रहा हूं, जीरो जीरो सीट 1.17, तो एक बड़ा कारण यह था। अब जो चंद्रशेखर राव साहब हैं, मुझे ऐसा लगता है कि उनका इंडिया अलायंस में न आना भी इस समय इंडिया अलायंस को सूट कर रहा है और खासकर कांग्रेस को सूट कर गया। अब आप सोचिए कि अगर ये इस समय इंडिया अलायंस में आ गए होते तो क्या होता, क्योंकि इस समय जो भी उसके बाद के हालात हुए इंडिया अलायंस के बाद के, आज KCR साहब बीजेपी के साथ खड़े हुए ज्यादा नजर आ रहे हैं, उसके पाले में ज्यादा नजर आ रहे हैं बनिस्बत बीजेपी के विपक्ष का जो पाला है। और बीजेपी के विपक्ष में कांग्रेस मजबूती के साथ खड़ी हुई दिखाई दे रही है। एक दो फैक्टर और हैं जिसको मैं जल्दी से आपके साथ शेयर कर लूं, जो मेरी समझ में वहां एक गेम चेंजर रेवंत रेड्डी भी हैं। रेवंत रेड्डी यंग एमपी हैं, चौवन वर्षीय हैं और जो बहुत से पुराने समाजवादी हैं जिनका एक आत्मीय संबंध रहा है जयपाल रेड्डी जी से, जयपाल रेड्डी जी की भतीजी से आपकी शादी हुई है। और शायद मुझे एक चीज और लगती है कि तेलंगाना में कोई छत्रप नहीं है। जैसे कांग्रेस लड़ रही है राजस्थान, अशोक गहलोत, सचिन पायलट, फिर कांग्रेस लड़ रही है मध्य प्रदेश, कमलनाथ, दिग्विजय सिंह, फिर कांग्रेस लड़ रही है छत्तीसगढ़, बघेल साहब, टी एस सिंहदेव, साहू जी, मतलब हर जगह छत्रप है। लेकिन तेलंगाना में जो कोई छत्रप ना होने के कुछ फायदे भी हो सकते हैं, वो साफ साफ रेवंत रेड्डी के रूप में दिखाई पड़ रहा है। क्योंकि हुआ क्या है कि कांग्रेस के लिए तेलंगाना की भारत जोड़ो यात्रा टर्निंग पॉइंट था। और उसके बाद एक चीज और हुआ कि जो कांग्रेस जिसको अंडरडॉग जैसे माना जाता था, उसने मेहनत करके कर्नाटका की तरह का कोई कोई चीज हो सकता है। कर्नाटका के का इलेक्शन कांग्रेस ठीक से जीती हुई, लगा हुआ क्षेत्र है, खड़गे जी का से उसको लगा हुआ है, खड़गे जी का नाता है, तो वो भी एक एक गेम चेंजर के रूप में काम कर सकता है। कांग्रेस को बहुत से जो विपक्ष के नेता थे, बीजेपी के नेता थे, ये सब लोग ज्वाइन कर रहे हैं। और इस बार कम से कम तेलंगाना में कांग्रेस बहुत फोकस दिखाई दे रही है। राहुल गांधी, अब प्रियंका गांधी जी को आना था कल, कल या परसों, उनकी तबीयत खराब हो गई, वो नहीं आ रही थी। नॉर्मल कोर्स में कांग्रेस में फिर नहीं आ रही, तबीयत खराब हो गई, ये अनाउंस हो जाता है। लेकिन राहुल गांधी इस बार बिल्कुल उस विद्यार्थी की तरह जो अपनी हर परीक्षा को, अपने हर टेस्ट को, अपने हर क्ला, क्लास टेस्ट हो चाहे एग्जाम में, उसको बहुत सीरियसली ले रहे हैं। राहुल गांधी प्रियंका गांधी को, के, को कवर करने के तुरंत पहुंच गए। नॉर्मल कोर्स में पहले राहुल गांधी को इतना सीरियस नहीं देखा गया था। वो आ गए, अब तीन दिन हैं और वो कुछ भारत जोड़ो यात्रा की तरह मार्च निकाल रहे हैं और अभूतपूर्व भीड़ है, अभूतपूर्व लोग उनको सुनने आ रहे हैं। याद ये भी रखना होगा कि सोनिया गांधी जी भी तेलंगाना को महत्व दे रही हैं। सीडब्ल्यूसी मीटिंग की थी, सोनिया गांधी जी ने आके पब्लिक रैली की थी। एक माहौल बनाने का काम अगर भारत जोड़ो यात्रा से शुरू हुआ था तो उसमें हवा देने का काम जरूर सोनिया गांधी जी ने भी किया था। अब यहां मैं जल्दी से दो तीन इशू तीन है, तीन पार्टीज हैं। पहला, केसीआर को लेके बिल्कुल क्लियर है राहुल गांधी, वो उनको कलेवेश्वरम जो प्रोजेक्ट है उसको वो कह रहे हैं कि केसीआर का एटीएम है। वो वहां एक लाख करोड़ घोटाले की बात कर रहे हैं, उस पर लंबा भाषण दे रहे हैं। दूसरा, बीजेपी, अमित शाह साहब कह रहे हैं कि अगर यहां हम जीत गए तो यहां हम बैकवर्ड को मुख्यमंत्री बनाएंगे। राहुल गांधी ने तंज कसा है कि आपको दो परसेंट वोट आएंगे तो आप उसमें बैकवर्ड को, मतलब आप कहां सपने देख रहे हो कि आप, आप रेस में ही नहीं हो। और मुझे ऐसा लगता है कि अमित शाह साहब को यह समझना पड़ेगा कि अगर आपकी नीयत साफ है कि आप बैकवर्ड को बनाना चाहते हैं तो जहां आपकी सरकारें हैं उसमें कम से कम तीन चौथाई में आप बना के दिखाइए ना कि हम बैकवर्ड को हम बना रहे हैं चीफ मिनिस्टर। कांग्रेस की दृष्टि से राहुल गांधी एक बड़ा प्रॉमिस कर रहे हैं। राहुल गांधी अभी तक जितने वादे किए हैं वो सारे वादे हर हर स्टेट में निभाए गए हैं। राहुल गांधी चार हजार का एक प्रॉमिस कर रहे हैं महिलाओं के लिए, उसमें से ढाई हजार उनके खाते में डायरेक्ट आएगा, पाँच सौ रुपये में उनको सिलेंडर मिलेगा जो अभी हजार रुपये है तो पाँच सौ रुपये का वो वो और एक हजार रुपये फ्री बस यात्रा की वजह से चार हजार रुपये का उनका फायदा होगा। और मेरे ख्याल में ये जो, जो महिलाओं के लिए सब है, ये शायद एक इस समय वोट की दृष्टि से एक गेम चेंजर होगा। अब दूसरे विषय पे आते हैं, विपक्ष मुक्त भारत की कामना। जब बीजेपी आई थी तो अगर आपको याद हो, कांग्रेस मुक्त भारत, कांग्रेस, हालांकि डेमोक्रेसी में, लोकतंत्र में किसी पार्टी मुक्त नहीं होना चाहिए, ये आपकी नीयत दिखाता है, लेकिन वो जो है तो है। अब बीजेपी, क्योंकि जो सरकार है ये बीजेपी है, ये बीजेपी की पार्टी जैसे बिहेव कर रही है। विपक्ष के नेताओं की जिस तरह से घेराबंदी की जा रही है, अरविंद केजरीवाल का ईडी को बुलाना, देखिए दो लोगों को इस समय पिछले चार छह दिन से दो पार्टीज को ठीक से टारगेट किया जा रहा है, आम आदमी पार्टी और टीएमसी।
Congress और आरजेडी पे तो लगातार टारगेटेड है। Congress वो कभी अब राजस्थान में इलेक्शन शुरू हो गए हैं तो वहां जाके अशोक गहलोत के लड़के को और किसको, मतलब हर जगह मामला चल रहा है। छत्तीसगढ़ में पूरी तरह से तंग कर रहे हैं। लेकिन इन दो पार्टीज के अलावा करंट में जो दो और पार्टीज टारगेटेड टारगेट पे हैं वो आम आदमी पार्टी और टीएमसी लगती हैं। और ये सारा कुछ इसलिए कि इंडिया गठबंधन को कमजोर किया जा सके, इसमें कहीं कोई आ, किसी को शक शुबा नहीं होना चाहिए। अब टीएमसी से तो पुरानी वाली दुश्मनी है बीजेपी, क्योंकि अब विपक्षी तो रह नहीं गए, अब विरोधी पार्टी तो है नहीं, अब तो दुश्मन पार्टी है। अब टीएमसी से तो बिल्कुल जाति दुश्मनी है, क्योंकि 2021 में जो पटकनी दी थी विधानसभा इलेक्शन में, जिस इलेक्शन में सबसे ज्यादा साधन अभी तक मेरी याद में जितने विधानसभा चुनाव हुए हैं बीजेपी ने सबसे ज्यादा साधन वेस्ट बंगाल में लगाया था, चाहे वो पैसा हो, चाहे वो प्रचार हो, चाहे वो मीटिंग हो, व्यक्तिगत रूप से जा जाके अपना तो मोदी जी ने अपना टैगोर वाली दाढ़ी भी रख ली थी, मतलब इतनी प्रिपरेशन के बाद भी दीदी ओ दीदी करने के बाद भी उनका कुछ नहीं हुआ। और ममता बनर्जी ने अपनी सारी एंटी इनकम्बेंसी को किनारे करते हुए उन बीजेपी को चारों खाने चित्त किया था। ममता टीएमसी में उनके भतीजे को लेकर ईडी बार बार समन कर रही है। अभी हाल में उनके एक दो दिन पहले ज्योति प्रिय प्रिय मलिक जो उनके मंत्री हैं, अभी वो फॉरेस्ट के मिनिस्टर हैं, 2011 से 2021 तक वो फूड और सिविल सप्लाईज के मिनिस्टर थे, जहां पे ममता, जिसकी वजह से ईडी उनको गिरफ्तार की है उस 2011 से 2021 के केस को दिखाते हुए। लेकिन ममता बनर्जी का कहना है कि एक करोड़ नकली राशन कार्ड थे जब उन्होंने लेफ्ट की सरकार के बाद उनकी सरकार बनी, और उन्होंने कहा कि हम लोग को सात से आठ साल लगे उस एक करोड़ नकली राशन कार्ड को आइडेंटिफाई करके और उनको खत्म करने में। ममता बनर्जी ने कल यह भी साफ किया है कि एफसीआई जो है वो चावल देती थी, पीडीएस सिस्टम से आता था जब वो सब नकली, अब जब ये सब कुछ फिल्टर हो गया, सब कुछ ठीक हो गया, तो एफसीआई ने चावल देना बंद कर दिया है। पिछले चार पांच वर्षों से पश्चिम बंगाल की सरकार खुद डायरेक्ट खरीदी करके पीडीएस का चावल दे रही है। ममता बनर्जी जी महुआ मोइत्रा पे भी बोली हैं और उन्होंने कहा है ये सब विपक्ष को चुप कराने की कोशिश की जो बड़ा कोशिश है उसी का ये हिस्सा भी है। अब इधर एक चीज और देखना होगा कि केजरीवाल साहब जो हैं वो एक स्टैंड ले, देखिए वो केजरीवाल साहब को कभी कभी मुझे लगता है कि वो मोदी जी के बहुत सी चीजों से बहुत प्रभावित हैं, जिस तरह से वो इवेंट करते हैं, जिस तरह से वो करते हैं, वो कुछ कुछ उसी तर्ज पे काम करते हैं।
अब वो क्या कर रहे हैं कि वो अब एक नया इवेंट कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मैं ईडी की पूछताछ में नहीं जाऊंगा, ये गलत बात है, बुला रहे हैं, इनको हक नहीं है, इत्यादि इत्यादि। सब गए पूछताछ के लिए, सोनिया गांधी तक गई पूछताछ के लिए, राहुल गांधी तो गए ही गए, सोनिया गांधी तक गए, तंग किया गया, इस उम्र में है लेकिन वो गई। लेकिन इनका स्टैंड है मैं नहीं आऊंगा। सब लोग गए, मतलब केजरीवाल जी मुझे पहले व्यक्ति दिखाई दे रहे हैं, कह रहे हैं मैं नहीं जाऊंगा। अब जो मेरी समझ आती है और जितना मैं पॉलिटिक्स समझता हूं, केजरीवाल साहब कुछ शहीद टाइप होना चाहते हैं कि उनको घर आए, उनको पकड़े, वो फिर लेट जाएं, फिर उनको उठा के ले जाके वो दिखाया जाए कि अब केजरीवाल साहब को देखिए अरेस्ट करके ले जा रहे हैं। वो उस उस कैमरा को उस तरह से चाहते हैं कि उनकी फोटो उस तरह से छपे, क्योंकि ये साफ साफ दिख रहा है। हालांकि कल आतिशी ने एक और चीज कही थी जिसको ममता बनर्जी ने कि सारे चीफ मिनिस्टर इस समय निशाने पर हैं, चाहे वो विजन हो, चाहे वो स्टालिन हो, चाहे हेमंत सोरेन हो, सब इस समय निशाने पे हैं। तेजस्वी यादव हो डिप्टी चीफ मिनिस्टर। अब जो मुझे समझ में आ रहा है कि ये जो पांच राज्यों के चुनाव हो रहे हैं उसमें अगर बीजेपी चुनाव हार जाती है ठीक से तो शायद और भड़केगी और गिरफ्तारियां बिल्कुल लेफ्ट राइट और सेंटर शुरू हो जाएंगी, क्योंकि बीजेपी को लगता है कि अगर हमने नेताओं को जेल में डाल दिया तो कोई लीड करने वाला नहीं होगा, कोई नेतृत्व नहीं रहेगा, तो हम हमारा जो सपना है कि विपक्षहीन भारत का, विपक्ष विहीन भारत का, वो शायद पूरा हो जाएगा। एक पार्टी रहेगी, जो लोग कहेंगे उसी के हिसाब से चलना होगा, क्योंकि चुनाव में विपक्षी पार्टिसिपेट ना करें ये नियत है। कांग्रेस मुक्त भारत करते करते अब शायद असली खेल ये शुरू हो गया है कि विपक्ष मुक्त भारत हो जाए। अब मैं तीसरी बात कर ले रहा हूं, डर गए या डराने की कोशिश हो रही है या डराने की मंशा है। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि दो व्यक्तियों के नाम, शेख अब्दुल रहमान साहब बानवे साल, 92 इयर्स, बानवे साल के पॉलिटिकल व्यक्ति जम्मू कश्मीर के, और दूसरे एस आर दारापुरी साहब, एक्टिविस्ट, भूतपूर्व आईपीएस अफसर, Lucknow बेस्ड और हर इश्यूज पे बोलने वाले, एक 79 के और एक 92 इयर्स के। ये दोनों लोग मेरे चैनल पे खूब आते हैं, रहमान साहब खूब आते हैं, अपनी बेबाकी से अपनी बात कहते हैं जम्मू कश्मीर की और अपना दर्द भी आपसे शेयर करते हैं। पहले रहमान साहब की बात कर लें। रहमान साहब दो बार एमएलए रहे हैं, बहत्तर तिहत्तर में जनसंघ, हाँ आपको ताजुब होगा, जनसंघ के जम्मू कश्मीर के अध्यक्ष भी रहे। मतलब आपको लगेगा कि ये हाँ अध्यक्ष रहे, हालांकि इन्होंने पॉलिटिकल सफर अपना नेशनल कॉन्फ्रेंस से शुरू किया था, फिर ये बीजेपी में आ गए, फिर ये चरण सिंह के पास लोकदल गए में गए, फिर ये बीएसपी में भी गए, फिर ये घूम फिर के कांग्रेस, अब माफ कीजिएगा, घूम फिर करके नेशनल कॉन्फ्रेंस में आ गए थे। फिर एमएलए का इलेक्शन लड़े थे, इनको चौधरी साहब ने इनको राज्यसभा भी भेजा था, एमपी भी बनाया था।
रहमान साहब को 20 अक्टूबर 2023 को जम्मू कश्मीर पुलिस ने हिरासत में ले लिया था। कारण नहीं बताया था। एसएचओ साहब का कहना था कि वो प्रिवेंटिव डिटेंशन था और फिर 24 घंटे बाद एक बॉन्ड साइन कराकर उनको रिलीज कर दिया गया। मैं आपको एक चीज़ बता दूं रहमान साहब के लिए कि रहमान साहब के 16 परिवारजन जब देश का बंटवारा हुआ था तो मतलब उन्होंने अपनी जान से हाथ धोया था, उनके अपने 16 परिवारजन की मृत्यु हुई थी। दूसरी तरफ एस आर दारापुरी साहब हैं, उन्यासी साल के हैं, एक्स I P S हैं, लॉ एंड ऑर्डर समझते हैं। उनको गोरखपुर में गिरफ्तार किया गया और गिरफ्तार ही नहीं किया गया, कोई प्रिवेंटिव नहीं, तीन हफ्ते तक उनको जेल में रखा गया। और वो क्यों, क्या गोरखपुर में कर रहे थे, उनकी, उनका जुर्म क्या, क्या था? वो भूमिहीन दलितों के लिए भूमि देने का एक प्रदर्शन, धरना प्रदर्शन हो रहा था, उस पर भाग ले रहे थे और 10 अक्टूबर को उनको गिरफ्तार कर लिया गया था। कुल 9 एक्टिविस्ट गिरफ्तार हुए थे, उनके ऊपर मुकदमे लगाए गए थे और उन हंगामा करना और इस तरह की दफाओं के साथ साथ 307 अटेम्प्ट टू मर्डर भी उनके ऊपर ये दफा भी लगा दी गई थी। दारापुरी साहब का बिल्कुल स्पष्ट कहना यह है कि एफआईआर में जो सारे थे आईपी, आईपीसी के जो सेक्शंस, वो सब बेलेबल थे, लेकिन सिर्फ इसलिए कि इनको बेल, बेल तुरंत ना मिले, 307 का एज अ आफ्टर थॉट ये सेक्शन जोड़ा गया था। और अब ये चीज बिल्कुल स्पष्ट हो रही है कि क्या मैसेज देना चाहती है सरकार, ये क्या मैसेज देना चाह रहे हैं कि आप प्रोटेस्ट करने की हिम्मत मत करना। मैं दारापुरी साहब के लिए बता दूं, उनको पार्किंसंस है। उन्होंने कहा कि मैं बैठ जाता था तो उठने में दिक्कत थी, उठ जाता था बैठ नहीं पाता था। ओवर क्राउडेड टॉयलेट है, किसी भी जेल में है, वो कोई वहां नहीं है गोरखपुर, हर जेल में है। प्रोस्टेट की शिकायत है, बार बार पेशाब जाना पड़ता है, कहना है उसको लेके मुझे परेशानी हुई जेल में। एक चीज आप अपने आज जब फिर से सोचिएगा, चाहे वो रहमान साहब हो और चाहे वो दारापुरी साहब हो, क्या रहमान साहब या दारापुरी साहब अपने खेत के लिए लड़ने गए थे? क्या अपने घर में मेरी 4 फीट दीवार और बढ़ जाए इसके लिए लड़ने गए थे? क्योंकि दारापुरी साहब को सीएनआरसी के समय भी बंद किया गया था। एक चीज स्पष्ट है, वृद्ध व्यक्तियों से आपको कौन सा डर है? तो अब यह देखने वाली बात है कि आपकी नीयत तो थी कि लोगों को डराया जाए, लेकिन आप डर रहे हैं, ये साफ-साफ दिखाई दे रहा है। Thank you so much, धन्यवाद।